इजराइल ईरान का सुनने में आ रहा है टेंशन हो गया है, लड़ाई शुरू हो गई है। अब तो लगभग मतलब हर साल ही किधर ना किधर लड़ाई शुरू हो जा रही है। तो हमें इसको लेकर परेशान होने की ज़रूरत है क्या? क्वेश्चन आया नीचे कि हमारे Mutual Funds पे इसका क्या असर पड़ेगा। देखो, कहीं ना कहीं अगर दो देशों के बीच में लड़ाई होती है, जंग होता है, तो यहाँ पे स्टॉक मार्केट पे ग्लोबली तो अफेक्ट आना ही आना है, क्योंकि और खासकर ये सब जो कंट्रीज हैं वो तो डायरेक्टली रिलेटेड है क्रूड ऑयल के प्राइसेस से। क्रूड ऑयल, कच्चा तेल के प्राइसेस से बहुत ज़्यादा ये लिंक रहते हैं। उधर की किसी भी देश में कुछ भी गड़बड़ी होगी तो जो कच्चे तेल का दाम है, क्रूड ऑयल का प्राइस है, वो ऊपर शूटअप करेगा। और क्रूड ऑयल की प्राइसेस अगर बढ़ती है तो ग्लोबली इफेक्ट होता है उसका, क्योंकि क्रूड ऑयल का जो प्राइस है, कच्चा तेल का जो दाम है, वो सीधा रिलेट करता है इन्फ्लेशन से। और कच्चे तेल का दाम अगर बढ़ेगा तो महंगाई बढ़ेगी। यहाँ पे आरबीआई या फेड की बात करते हैं, जो यूएस की आरबीआई है एक तरीके से, तो ये लोग रेट बढ़ा बढ़ा के इन्फ्लेशन कम करने की कोशिश कर रहे हैं। कभी रसिया यूक्रेन का वॉर हो जा रहा है, कभी इसराइल का हमास के साथ हो जा रहा है, कभी इसराइल का ईरान के साथ हो जा रहा है। इन सब दिक्कतों से इससे क्या हो रहा है, गैस के दाम, रसिया गैस के लिए सीधा जिम्मेदार है, गैस के दाम बढ़ते हैं, क्रूड ऑयल के दाम बढ़ते हैं, तो इससे क्या होता है कि ये सब जो चीजें, अब कच्चा तेल का एक दाम बढ़ने से जितना पूरा का पूरा ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो जाएगा, क्योंकि कच्चा तेल का दाम बढ़ेगा तो पेट्रोल डीजल का दाम बढ़ेगा, तो जितनी भी साग सब्जी फल से लेके कपड़े इलेक्ट्रॉनिक्स सब कुछ तो ट्रांसपोर्ट ही होते हैं, हवाई जहाज, गाड़ी से, ट्रक से, तो ट्रेन से, सब जगह पे यूज होता है। तो यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो जाता है और इस कारण से सब चीज का प्राइस ऊपर भागने लगता है और इसी कारण से महंगाई ऊपर भाग जाती है, इन्फ्लेशन ऊपर भाग जाता है। शॉर्ट टर्म में इसका अफेक्ट हमें इकोनॉमी पे भी देखने को मिलता है, इकोनॉमी की ग्रोथ में भी देखने को मिलता है और शॉर्ट टर्म में इसका अफेक्ट हमें स्टॉक मार्केट के भी ऊपर देखने को मिलता है। बड़ी गिरावट अगर नहीं भी होती है तो वॉलेटिलिटी तो जरूर मार्केट के अंदर देखने को मिलेगी और ऐसे में हमारे Mutual Fund investment के अंदर भी वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगी। जो छोटी कंपनीज है, स्मॉल कैप स्टॉक्स है, उनके अंदर ज्यादा देखने को मिलेगी, तो small cap mutual funds है उनके अंदर भी ज्यादा देखने को मिलेगी। जो लार्ज कैप स्टॉक्स है उनके अंदर कम देखने को मिलेगी, तो लार्ज कैप Mutual Funds के अंदर भी कम देखने को मिलेगी। तो वॉलेटाइल तो मार्केट होगा, इसके अंदर तो कोई शक ही नहीं है। और चुनाव भी अब सर पे है और इन्फ्लेशन भी भागेगा, इधर लड़ाई वड़ाई शुरू हो गई है, तो वॉलेटिलिटी मुझे लगता है जब तक इलेक्शन रिजल्ट नहीं आ जाते वॉलेटिलिटी तो बनी रहेगी मार्केट के अंदर में। लेकिन ये सब चीजें जो है, इन सब के ऊपर भी आपको ध्यान रखना है कि ये सारी जो चीजें हैं वो शॉर्ट टर्म है और इसको लेकर जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, अगर मेरा गोल 2030 में कंप्लीट होने वाला है, 2035, 40 या 50 में कंप्लीट होने वाला है, तो 2024 में कहाँ लड़ाई हो रही है या क्या चुनाव हो रहा है या क्या इन्फ्लेशन के नंबर है, अभी क्या हो रहा है उससे उस टाइम पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, अगर इंडिया की ही लड़ाई शुरू हो जाए किसी के साथ और मतलब लगभग इंडिया डिस्ट्रॉय होने जैसा हो जाए तो अलग चीज है, तो वहां पे दिक्कत वाली सिचुएशन है। लेकिन अलग कहीं पे दो देश लड़ रहे हैं तो उसका इफेक्ट इंडिया पे थोड़े समय के लिए आ सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में कोई इफेक्ट इंडिया पे नहीं आएगा। इंडिया ग्रो कर रही थी, कर रही है और अगले 20-25 सालों तक आराम से ग्रोइंग फेज में ही रहेगी और बढ़िया पैसे बना के इन्वेस्टर को देगी। मुझे तो खासकर ऐसा ही लगता है और इसलिए मैं इन्वेस्टेड ही रहूंगा। अगर किन्हीं लोगों को लगता है कि इसराइल और ईरान के अंदर अगर लड़ाई हो रही है उन दोनों के बीच में तो उससे इंडिया को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, इंडिया की इकोनॉमी खत्म हो जाएगी, डिस्ट्रॉय हो जाएगी, तो आप लोग अपना पैसा डेफिनेटली निकाल सकते हो। ये तो अपनी अपनी एनालिसिस के ऊपर है, अपनी अपनी थिंकिंग के ऊपर है। अगर आपको लगता है भारत बर्बाद हो जाएगा तो पैसा निकाल के घर में रख लो, कैश, सोना खरीद लो, सोना तो किसी भी देश में चलेगा। लेकिन आपको लगता है कि भारत में भी ग्रोथ हो सकती है, चाहे दो देश कितने भी लड़ते मरते रहे, तो फिर आप आराम से टेंशन फ्री होकर चिल होकर इन्वेस्टेड रह सकते हो। थोड़े समय तक मार्केट में वॉलेटिलिटी रहेगी, ऊपर नीचे होगी प्राइसेस, उसके बाद फिर नॉर्मल हो जाएगी। और खासकर इलेक्शन के बाद तो डेफिनेटली नॉर्मल हो जाएगी। अगर रिजल्ट विपक्ष के फेवर में जाता है तो थोड़ा सा मार्केट के अंदर में गिरावट होगी और उसके बाद फिर रैली आएगी और फिर नॉर्मल हो जाएगा। फिर दो साल बाद हमें पता चलेगा या एक साल बाद ही पता चलेगा ऑल टाइम हाई के ऊपर एक लाख के ऊपर जा चुका है सेंसेक्स। और अगर रूलिंग पार्टी के फेवर में आ जाती है डिसीजन तो यहाँ पे पता चलेगा कि एक साल के अंदर में कोई गिरावट विरावट भी नहीं होगी, जो वॉलेटिलिटी होगी वो भी खत्म हो जाएगी और मार्केट में एक तरफा रैली भी होने लगी। तो इसलिए इन सब चीज़ों को लेकर यहाँ पे बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बस फोकस के साथ इन्वेस्टेड रहने की ज़रूरत है।